सब्सक्राइब कीजिए the_perfect_classes चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
स्टूडेंट, the_perfect_classes में आप सभी का स्वागत है। Directorate of education GNCT of Delhi की worksheet number 27 डिस्कस कर रहे हैं बच्चों। क्लास सेवन्थ की worksheet है, सब्जेक्ट है mathematics, 29 December 2020 की worksheet है। टॉपिक है डाटा हैंडलिंग, आंकड़ों का प्रबंधन, सिक्किम एंड दिल्ली, दिल्ली और सिक्किम का देखेंगे। फर्स्ट है ड्रॉ दिस मंडाला डिज़ाइन। ये जो मंडाला डिज़ाइन दिया हुआ है बच्चों आपको, आपको ये ड्रॉ करना है, आपको ये बनाना है, ठीक है। अब आगे देखते हैं। And complete the giving table using tally marks. आपको ये टेबल कंप्लीट करनी है टैली चिन्ह के द्वारा। Represent following data using bar graph, और इन आंकड़ों को एक दंड आलेख द्वारा आपको निरूपित भी करना है। दंड आलेख पर भी आपको ये दिखाना है। तो देखिए पहले यहाँ पर हम टैली मार्क्स को देख लेते हैं। देखिए यहाँ से हमें देख देख के काउंट करके टैली मार्क्स बताने हैं, इनकी फ्रिक्वेंसी मतलब ये आवृत्ति कितनी बार आई है इस पूरे डिज़ाइन में, ठीक है। तो हम देख लेते हैं शेप्स। देखिए ये वाली शेप्स कितनी बार आई है, 9 टाइम्स। तो देखिए जब हम टैली मार्क्स करते हैं बच्चों तो हम 4 तक तो ऐसे लिखते हैं, फिर एक बार हमें ऐसे करना होता है तो ये होता है 5, ठीक है। फिर जितनी बार भी हम 5 लिखेंगे ऐसे ही करेंगे सेम 5, और अगर 3 तक लिखना है तो सेम ऐसे ही लिख सकते हैं सिंपली। तो ये 5 और 3 8 हो गए, एक और लगा लीजिए यहाँ निशान, ये हो गए 9, ठीक है, इसमें एक कम है। अब देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ये वाला डिज़ाइन कितनी बार आया है, 5 5 10 15 और एक 16, तो ये 16 16 टाइम्स आई है इसकी फ्रिक्वेंसी आवृत्ति, मतलब कितनी बार आया है ये 16 टाइम्स आया, 16 बार। इस वाले को देखेंगे इस डिज़ाइन के बारे में ये कितनी बार है, 4 टाइम्स आया ये, ठीक है। आप देख भी सकते हैं इसमें ये 4 टाइम्स है, ठीक है। अब सर्कल की बात हो रही है, आउटर और इनर सर्कल कितने टोटल, तो ये सर्कल 5 टाइम्स है। तो यहाँ हमने फ्रिक्वेंसी लिख दी, टैली मार्क्स में दिखा दिया। कैसे लिखा जाएगा, ऐसे लिखा जाएगा। अब आगे देखते हैं, Sikkim is the least populous and second smallest among the Indian state. Sikkim जो है भारत की सबसे कम जनसंख्या वाला और भारत का सबसे छोटा दूसरा राज्य है। A part of eastern Himalaya, Sikkim is notable for its biodiversity, including alpine and subtropical climate, as well as being a host to Kanchenjunga, the highest peak in India and the third highest on earth. तो अगर बात कर रहे हैं इसमें सिक्किम की, सिक्किम जो है हिमालय, पूर्वी हिमालय का एक भाग है और वो अपनी बायोडाइवर्सिटी के लिए यहाँ तक कि अल्पाइन और सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट को सम्मिलित करते हुए कंचनजंगा होस्ट करने के लिए वो भारत की सबसे ऊंची जो चोटी है कंचनजंगा वो वहाँ पर है और ये पृथ्वी पर तीसरी सबसे ऊंची चोटी है Kanchenjunga. The capital is Gangtok in the south eastern part of the state. और जो भारत का उत्तरी पूर्वी भाग है वहाँ पर गैंगटॉक जो है वो सिक्किम की राजधानी है। अब यहाँ पर देखिए क्वेश्चन नंबर इसमें क्या है, read above paragraph about Sikkim and prepare a table of vowels. Vowels मतलब आपको ये पैराग्राफ पढ़ना है सिक्किम के बारे में और ये टेबल जो है आपको तैयार करनी है। A I O U appears in whole paragraph and answer following question. आपको ये बताना है कि जो ये है ए ई आई ओ यू, ये पूरे पैराग्राफ में आपको क-, कितनी बार दिखाई पड़े उनके आंसर देने हैं, ठीक है। तो देखिए पहले तो हम ये कंप्लीट कर लेते हैं कि कितनी बार हमें बताना है ए कितनी बार आया, उसके टैली मार्क हम यहाँ दिखाएंगे five, ten, fifteen, twenty, twenty five, thirty और थर्टी वन। फ्रीक्वेंसी लिख देंगे यहाँ पर थर्टी वन। ई को हम यहाँ टैली मार्क से शो कर देंगे। इस वाले पैराग्राफ की बात हो रही है कि इसमें A E I O U vowels कितने टाइम्स आए, ठीक है बच्चों। तो अब देखिए यहाँ पर, यहाँ पर ये देख लेते हैं five, ten, fifteen, twenty, twenty five और थ्री और एक और लगा देते हैं यहाँ फोर, कितना हो जाएगा ट्वेंटी नाइन, ठीक है। अब आगे देखते हैं आई कितनी बार आया, five, ten, fifteen, twenty, twenty five और फाइव थर्टी, थर्टी टाइम्स आया आई। ओ कितनी बार आया, फाइव, फाइव, टेन और फोर फोर्टीन। You कितनी बार आया, five and one six times, ठीक है। अब ये क्वेश्चन है, इसे कंप्लीट करते हैं। Write the vowels that appears least and most in the paragraph. एक वॉवल्स लिखने हैं आपको जो आपको सबसे कम दिखाई पड़े और जो सबसे अधिक, उनका डिफरेंस की उन डाटा की रेंज कितनी है। तो आप लिख देंगे, देखिए ये लिख देंगे ए जो है वो सबसे अधिक है, मोस्ट थर्टी वन टाइम्स आया है, इसकी फ्रिक्वेंसी थर्टी वन हुई है और यू की फ्रिक्वेंसी हुई है बच्चों सिक्स। हम इन दोनों का डिफरेंस निकाल लेंगे, थर्टी वन माइनस सिक्स कितना आ जाएगा ट्वेंटी फाइव। ये तो हो गया ए का आंसर, ठीक है। अब देखिए बी का आंसर देखेंगे, मतलब सेकंड का, इसका सेकंड का आंसर देखेंगे, वो फर्स्ट का है। Write the ratio of frequency of vowel A and I. आपको इसकी फ्रिक्वेंसी का रेशियो बताना है, तो इसका रेशियो है थर्टी वन रेशियो थर्टी, ठीक है, ये सेकंड है, तो ये हो गया आपका। अब आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्ड देख लेते हैं हम। Sikkim is India's least populous state. Sikkim जो है भारत का सबसे कम जनसंख्या वाला देश है, with six lakh ten thousand five hundred seventy seven inhabitants according to the two thousand eleven census. यहाँ पर 2011 की जनगणना के अनुसार छः लाख दस हज़ार पाँच सौ सतहत्तर निवासी हैं, इसलिए भारत को सिक्किम की सबसे कम आबादी वाला राज्य माना जाता है। Historical population in thousand of Sikkim is given below in a table. Find the mean and median of the population. ये कह रहे हैं जो उसकी ऐतिहासिक जनसंख्या है सिक्किम की, वो नीचे तालिका में दी हुई है। देखिए इस वाली तालिका की बात हो रही है, ठीक है। हमें इसका मीन और मीडियन निकालना है। तो पहले बच्चों हम क्या निकालेंगे, मीन निकालेंगे, ठीक है। ये यहाँ पर मीन निकाला हुआ है, मैं लिख देती हूँ, मीन निकाला हुआ है। कैसे निकालेंगे मीन, देखिए यहाँ पर आपको दिखाया हुआ है 1915 से लेकर 2011 तक की पॉपुलेशन दिखाई हुई है थाउजेंड्स में, ठीक है। आप इनको सबको टोटल कर लेंगे, पहले इनका टोटल आ जाएगा 2384। फिर जितनी इनकी संख्या है 1 2 3 4 5 6 7, इसे हम 7 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो मीन कितना आ जाएगा। जब देखिए हम इसे 7 से सॉरी डिवाइड कर देंगे तो ये आ जाएगा 340.57, ठीक है, 340.57 यहाँ तो आ गया इसका मीन। अब हमें निकालना है इसका मीडियन। तो देखिए मीडियन कैसे निकालते हैं, इन्हें पहले तो असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में रखते हैं हम, बढ़ते या घटते क्रम में। उसके बाद जो बीच वाली संख्या होती है, ठीक है, वो इसका क्या होता है, मीडियन होता है। जैसे कौन सी संख्या, 316, क्योंकि देखिए 1 2 3 ऊपर है, 1 2 3 नीचे है, जो बीच में होती है वो मीडियन होती है, ठीक है। ये दोनों निकाल लिए हमने। अब देखिए बच्चों मीन मीडियन निकाल लिया। अब क्वेश्चन नंबर 4 देखते हैं। यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 4 देखेंगे। Given below bar graph is to represent Delhi and Sikkim land area, height above the sea level, average, maximum and minimum temperatures. नीचे दिल्ली और सिक्किम का दंड आलेख दिया हुआ है जो भूमि क्षेत्र, समुद्र तल से ऊंचाई, औसत, अधिकतम और न्यूनतम तापमान का प्रतिनिधित्व करता है। Give the answer of following questions. निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। राइट, ये लिखना है write the average temperature of Sikkim. Sikkim का एवरेज टेम्परेचर लिखना है तो आप लिख देना, ठीक है। फर्स्ट का आंसर है बच्चों 18, ठीक है, एटीन आंसर है। अब सेकंड क्वेश्चन है आपका, write the difference of land area in square kilometre. इसमें आपसे पूछा हुआ है वर्ग किलोमीटर में भूमि क्षेत्र का अंतर लिखिए। तो सेकंड का आंसर ये हो जाएगा। ठीक है, क्या होगा, आपको डिफरेंस बताना है। सेवेंटी पॉइंट नाइन्टी सिक्स में से आप डिफरेंस बता देंगे फोर्टीन पॉइंट एट फोर, तो ये डिफरेंस आ जाएगा। ठीक है, यही आपका आंसर है। तो आपकी worksheet सॉल्व हो गई स्टूडेंट्स। ये क्वेश्चन आंसर करने थे आपको इसमें से। ठीक है, आपको अगर मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी video को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.